Hello friends, welcome to my YouTube channel and my Facebook page. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dr Reckeweg के आर ट्वेंटी थ्री के बारे में और आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से इसे यूज़ करना है और कैसे आप अपने बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। तो eczema अगर आपका बढ़ गया है, अगर आपका eczema अभी स्टार्टिंग फेज़ में है, एक्यूट फेज़ है या क्रॉनिकल फेज़ है, तब भी आपका eczema जो है इस दवा से ठीक हो जाएगा, ये गारंटी है अगर आप इसे लंबे समय तक यूज़ करते हैं। तो वीडियो को कंटिन्यू करिए। मैं आपको बता दूं कि eczema क्या होता है, इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं, तो इसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं। अगर क्रोनिक eczema है, पेनफुल eczema है, तो उसमें क्या होता है कि रेडनेस हो जाती है। जब रेडनेस होती है तो थिकनेस होती है, और जब थिकनेस होती है तो ब्लैकनेस होती है, ठीक है। और eczema जो है दो प्रकार के होते हैं, ड्राई eczema. ड्राई eczema में क्या होता है कि ड्राई eczema में जब हम खुजली करते हैं तो उसकी जो डेड स्किन होती है वो निकलती रहती है और रात में खुजली बढ़ जाती है, रात में खुजली ज़्यादा होती है। और एक होता है वेट eczema. वेट eczema में क्या होता है कि हमारे जो दाने होते हैं, जब हम उसको खुजली करते हैं तो दाने से जो है पानी निकलता रहता है, ठीक है। और ये eczema क्यों होता है, जैसे धूप में अगर आप ज़्यादा हैं, कभी-कभी धूप से और धूल से भी एलर्जी होती रहती है, ठीक है। तो इसके होने के जो मुख्य कारण होते हैं, जो मुख्य रीज़न होते हैं, ठीक है, एक एनवायरमेंटल होता है, ठीक है, वातावरण में, जैसा कि दिल्ली में अगर आप रह रहे हैं तो आप देखेंगे कि पोल्यूशंस ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है, खान पान आप सही से नहीं रख पा रहे हैं, ठीक है, तब होता है। अनुवांशिक होता है, जेनेटिक प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो हमने आपको उसके बारे में डिटेल बता दिया कि इसके लक्षण क्या होते हैं और ये क्यों होता है, ठीक है। तो अब हम इलाज की बात कर लेते हैं कि इलाज क्या है। तो देखिए, Dr Reckeweg की जो आर ट्वेंटी थ्री है ये हर प्रकार की eczema के लिए बेनिफिशियल होती है, ठीक है। और वो चाहे चाहे एक्यूट हो, चाहे क्रोनिक हो, चाहे एक्यूट eczema हो, चाहे क्रॉनिक eczema हो, दोनों में भी ये काम करता है। तो इसके कॉम्पोजिशंस की बात कर लेते हैं कि इस मेडिसिन में कौन-कौन सी दवा मिलाई गई है। तो इसमें देखिए एपिस मेलिफिया है। एपिस मेलिफिया में क्या होता है कि ये खुजली को जो लाल लाली आ गई है, खुजली करते करते जो लाली आ गई है, उसको जो सूजन आ गई है उसके लिए ये काम करता है, ठीक है। और आर्सेनिक एल्बम है, ये जो पानी जैसा पदार्थ आता है और जलन होती है, इसके लिए काम करता है, ठीक है। सल्फर थ्री एक्स है, इसमें सल्फर थर्टी एक्स है, ये क्या करता है, ये खुजली किसी भी प्रकार को हो, दाने भी किसी प्रकार के हो, इसको ख़त्म कर देता है। रसटॉक्सी जो है, ये जो छोटे-छोटे लाल दाने निकलते रहते हैं, इसके लिए काम करता है, ठीक है। तो अब कैसे, अब बात कर लेते हैं कि इसे कैसे यूज किया जाए, ठीक है।
तो अगर आपका एक्यूट है तो आप छः महीने या तीन महीने यूज करें। अगर आपका क्रॉनिक हो गया है तो इसे एक साल तक यूज करना है। तो कैसे यूज करोगे? इसको यूज करने के लिए वन फोर्थ पानी लेना है, वन फोर्थ कप पानी लेना है और खाली पेट इसे यूज करना है, राइट। अब हम परहेज की बात कर लेते हैं। तो परहेज के लिए आपको जो है खट्टी चीज़ें नहीं खाना है, जैसे दही नहीं खा सकते आप, इमली नहीं खाई, नहीं, नहीं खा सकते आप, राइट। तो इसके साथ एक दवा आती है बी सी ट्वेंटी, ठीक है, बी सी ट्वेंटी जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, बी सी ट्वेंटी अगर आप लेते हैं तो इसका दोनों का कॉम्बिनेशंस यानी आर ट्वेंटी थ्री और बी सी ट्वेंटी अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, ठीक है। और एक्जिमा एंड फंगस के लिए हम R twenty three and R eighty eighty two दोनों यूज़ करते हैं, राइट। तो अगर आपका एक्जिमा भी है और फंगस भी है तो R twenty three plus R eighty two आप दोनों ले सकते हैं आधे आधे घंटे के गैप पे। तो वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल पे Dr Reckeweg की पूरी प्लेलिस्ट है तो उसे जाकर के देखिए और शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने फैमिली में शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए। Thank you very much.